नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
विधानसभा घेरने जा रहे पंचायत स्वयंसेवकों को पुलिस ने रोका। पंचायत स्वयंसेवक संघ के बैनर तले राज्य भर के हजारों कर्मचारी शुक्रवार को पांच सूत्री मांगों को लेकर विधानसभा के घेराव करने पहुंचे। मौसी बाड़ी मैदान से विधानसभा की ओर जाने से पहले साई मंदिर गेट के समीप पुलिस ने उन्हें रोक दिया। वहां बड़ी संख्या में महिला पुरुष जवानों को तैनात किया गया था। पंचायत स्वयंसेवक संघ के नेता मनोज यादव ने कहा है कि सरकार हमसे सभी काम करवाती है, लेकिन उसके बदले में सही वेतन नहीं देती। सरकार ने सभी मांगे पूरी करने का वादा किया था, लेकिन चार साल बीत गया, अब तक सिर्फ आश्वासन ही मिल रहा है। पंचायत स्वयंसेवक के प्रदेश अध्यक्ष चंद्रदीप कुमार ने कहा है कि चुनाव से पहले वादा किया गया था, लेकिन चार साल बाद भी पंचायत स्वयंसेवकों को न मानदेय मिलता है और न ही अस्थायीकरण हुआ। बीस दिनों से सीएम से वार्तालाप करने के लिए हम समय मांगते रहे, लेकिन हमारी बात नहीं सुनी गई। थक हार कर आज राज्य भर के हजारों पंचायत स्वयंसेवक विधानसभा घेराव करने पहुंचे। वहीं 10 दिनों में सीएम से वार्ता नहीं कराई गई तो 2024 के चुनाव में वादा खिलाफी करने वाली सरकार को महंगा पड़ेगा। नेता प्रतिपक्ष के मुद्दे पर बाबूलाल और स्पीकर आमने सामने। मानसून सत्र के पहले दिन झारखंड विधानसभा में आरोपों का दौर चलता रहा। नेता प्रतिपक्ष के मुद्दे पर स्पीकर न्यायाधिकरण में चल रहे मामले पर फैसला नहीं होने से नाराज बाबूलाल मरांडी ने एक बार फिर विधानसभा अध्यक्ष पर जमकर भड़ास निकालते हुए दिखे। इस दौरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष और विधायक बाबूलाल मरांडी से जब बीजेपी विधायक दल के नेता के चयन में हो रही देरी के कारणों के बारे में पूछा गया तो उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष पर नाराजगी जताई। उन्होंने कहा है कि बीजेपी की ओर से विधायक दल के नेता का नाम चयन करके विधानसभा को बहुत पहले ही भेजी जा चुकी है, मगर एक साजिश के तहत स्पीकर इसे मानने को तैयार नहीं है। वहीं विधानसभा अध्यक्ष पर इस मसले को जानबूझकर लटकाने का आरोप लगाते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि इस बारे में मीडिया कर्मियों को स्पीकर से पूछना चाहिए कि कब फैसला वह फैसला सुनाएंगे। वन महोत्सव में शामिल हुए Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चौहत्तरवां वन महोत्सव में शामिल होते हुए कहा है कि पर्यावरण संरक्षण तथा संवर्धन वर्तमान समय में महत्वपूर्ण विषय है। राज्य सरकार पर्यावरण व प्रकृति के संतुलन को बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयासरत है। वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग इस निमित्त कई नई कड़ियों को जोड़ने का कार्य निरंतर कर रही है। कहा है कि क्लाइमेट चेंज को लेकर पूरी दुनिया चिंतित है। पर्यावरण संरक्षण की दिशा में किए जा रहे कार्यों में भागीदारी का संदेश नई पीढ़ी तक पहुंचाना जरूरी है। राजधानी रांची के नामकुम स्थित ट्रेनिंग ग्राउंड खोजाटोली में वन पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग द्वारा आयोजित चौहत्तरवां वन महोत्सव कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने उपस्थित लोगों से आग्रह किया है कि आप सभी एक एक पेड़ जरूर लगाएं और उस पेड़ को जरूर बचाएं।
Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र, हेमंत सोरेन से इस्तीफा की मांग। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के पहले दिन शुक्रवार को मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने सदन के बाहर हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर हमला बोला। कहा कि झारखंड में अपराधी बेलगाम हो गए हैं, कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं रह गई है। विधानसभा से कुछ ही दूरी पर है दलादली, वहां एक युवा नेता की गोली मारकर हत्या कर दी गई। महिलाओं पर अत्याचार की घटनाएं सामने आ रही है, सरकार उन पर लगाम कसने में नाकाम है। हेमंत सोरेन सरकार को इस्तीफा देकर जनता से माफी मांग लेनी चाहिए। वहीं दूसरी तरफ सदन में शोक प्रस्ताव के बाद विधानसभा की कार्रवाई सोमवार को सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। शांतिपूर्ण रहा मानसून सत्र का पहला दिन। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुरू हो गया है। चार अगस्त तक चलने वाले इस मानसून सत्र के हंगामेदार रहने के पूरे आसार हैं। सत्ता पक्ष जहां मणिपुर हिंसा को लेकर प्रदर्शन करने वाला है, वहीं विपक्ष ने विधि व्यवस्था, रोजगार और सुखाड़ की आशंका के मसले पर हेमंत सोरेन सरकार को घेरने की तैयारी की है। वहीं इस सत्र में सरकार खतियान आधारित स्थानीयता विधेयक, आरक्षण विधेयक, मॉब लिंचिंग विधेयक और जैन विश्वविद्यालय विधेयक को दोबारा पेश करने वाली है, जिन्हें राज्यपाल ने आपत्तियों के साथ लौटा दिया था। स्पीकर के संबोधन से सत्र की शुरुआत हुई। उन्होंने कहा है कि सदन में सार्थक विचार विमर्श के लिए पक्ष और विपक्ष की भागीदारी जरूरी। इस बीच बीजेपी विधायक दल के नेता का चयन नहीं होने से पार्टी ने किसी का नाम नहीं दिया। वहीं हेमंत सोरेन सरकार ने विधानसभा में कृत कार्रवाई प्रतिवेदन सदन में रखा है। बकोरिया मुठभेड़ में सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट। बकोरिया मुठभेड़ के मामले में सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट को सीबीआई के विशेष न्यायिक दंडाधिकारी प्रवीण उरांव की अदालत ने गुरुवार को स्वीकार कर लिया है। मामले में रांची सीबीआई की ओर से क्लोजर रिपोर्ट दायर करते हुए बताया गया है कि अब मामले में आगे कोई जांच नहीं होगी। इस पर बकोरिया मुठभेड़ से जुड़े शिकायतकर्ता जवाहर यादव की ओर से प्रोटेस्ट याचिका दायर की गई थी। गौरतलब है कि 8 जून 2015 को पलामू के सतबरवा प्रखंड स्थित भेलवा घाटी में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में माओवादी कमांडर अनुराग और उसका बेटा भतीजा पारा शिक्षक उदय यादव सहित 12 लोगों की मौत हुई थी। सुरक्षा बलों ने इन सबको मुठभेड़ में मार गिराने का दावा किया था। Ranchi में डीसी एसएसपी के नेतृत्व में जवानों ने किया फ्लैग मार्च। राजधानी Ranchi में 29 जुलाई को मुहर्रम का जुलूस निकाला जाएगा। मुहर्रम को लेकर एक तरफ जहां तैयारियां पूरी कर ली गई है, वहीं दूसरी तरफ प्रशासनिक स्तर पर सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। शुक्रवार को राजधानी Ranchi के संवेदनशील इलाकों में अचानक सायरन बजने लगा। दरअसल मुहर्रम के मद्देनजर राजधानी Ranchi के विभिन्न इलाकों में Ranchi डीसी और रांची एसएसपी के नेतृत्व में फ्लैग मार्च किया गया। फ्लैग मार्च की अगुवाई कर रहे Ranchi डीसी राहुल सिन्हा ने कहा है कि जिला प्रशासन ने सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए हैं। मजिस्ट्रेट के साथ बड़ी संख्या में अतिरिक्त सुरक्षा बलों की तैनाती राजधानी के विभिन्न इलाकों में की गई है। वहीं डीसी राहुल कुमार ने कहा है कि हर धर्म के पर्व त्यौहार के अवसर पर राजधानी Ranchi एक मिसाल बनी है और मुहर्रम का जुलूस भी जब निकाला जाएगा आपसी सौहार्द देखने को मिलेगा।
झामुमो का आरोप, भाजपा के इशारे पर संवैधानिक प्रक्रिया पूरा किए बिना राजभवन ने लौटाए तीनों विधेयक। Jharkhand विधानसभा से पारित और राजभवन से लौटा दिए गए तीन विधेयक को लेकर झारखंड मुक्ति मोर्चा ने बड़ा आरोप तत्कालीन राज्यपाल रमेश बैस और राजभवन सचिवालय पर लगाया है। झामुमो के केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने तत्कालीन राज्यपाल पर आरोप लगाया है कि उन्होंने भाजपा के इशारे पर संवैधानिक प्रक्रिया का पालन नहीं किया। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि विधानसभा से पारित विधेयक जब सहमति के लिए राज्यपाल के पास भेजा जाता है, राज्यपाल की कोई असहमति होती है तो उस विधेयक को राज्यपाल को अपने संदेश के साथ विधानसभा को लौटाना होता है। झामुमो नेता ने आरोप लगाया है कि तत्कालीन राज्यपाल ने 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति विधेयक, मॉब लिंचिंग निरोधक विधेयक और ओबीसी को 27% आरक्षण देने संबंधी विधेयक को भाजपा के इशारे पर अपने संदेश के साथ विधानसभा को नहीं लौटाया। Ranchi के 50 भूमाफिया को पुलिस ने उठाया। राजधानी में जमीन विवाद से जुड़े भूमाफियाओं के खिलाफ पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। आईजी Ranchi रेंज पंकज कंबोज के निर्देश पर गुरुवार की आधी रात से शुरू हुई इस अभियान के दौरान 50 भूमाफियाओं को उठाकर थाने लाया गया। Ranchi के 17 थाना क्षेत्र में एक साथ हुई इस कार्रवाई से जमीन माफियाओं में हड़कंप मचा हुआ है। बता दें, Ranchi पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार शहरी और ग्रामीण कुल मिलाकर 17 थाना क्षेत्र में रहने वाले दागी जमीन कारोबारियों के खिलाफ 27 से ज़्यादा पुलिस टीमों ने एक साथ दबिश डाली है। वैसे जमीन कारोबारी जिसके ऊपर 3 से ज़्यादा मामले दर्ज हैं, उन सबको पुलिस उठाकर थाने ले गई है। Jharkhand में सबसे ज़्यादा आपराधिक घटनाएं, सुदेश महतो। मानसून सत्र के पहले दिन राज्य में आपराधिक घटनाओं में हुई वृद्धि का मामला गरमाया रहा। आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि देश में सबसे ज़्यादा घटनाएं Jharkhand में हो रही है। ऐसे में सरकार को सदन में चर्चा करानी चाहिए। इस सरकार के आने के बाद से हम लगातार यह कह रहे हैं कि आपराधिक घटनाओं में वृद्धि हुई है, जो बेहद ही चिंता की बात है। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर Jharkhand विधानसभा के बाहर कांग्रेस विधायकों ने दिया बयान। केंद्र की सरकार देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी लागू कराना चाहती है। इसके लिए केंद्रीय विधि आयोग ने देशवासियों की राय भी मांगी है। वहीं कई विपक्षी पार्टियां इसका विरोध भी कर रही है। इस बीच Jharkhand के कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बताया है कि क्यों यूसीसी का विरोध किया जा रहा है। विधायक इरफान अंसारी ने देश में यूसीसी लागू कराने के हो रहे प्रयासों को देश को तोड़ने और विभाजन करने की भाजपा की साजिश करार दिया। वहीं डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि केंद्र की सरकार देश के लोगों की भावनाओं से खिलवाड़ कर रही है। बता दें, Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के पहले दिन सदन की कार्यवाही में जाने से पहले कहा है कि केंद्र की सरकार यूसीसी के नाम पर लोगों की भावनाओं से खिलवाड़ कर रही है।
एचआईवी से अधिक संक्रामक है हेपेटाइटिस। रिम्स के चिकित्सक अधीक्षक डॉक्टर हिंद्र बिरुआ ने कहा है कि हेपेटाइटिस की संक्रामकता एचआईवी से अधिक है। अस्पताल हेपेटाइटिस संक्रमण के बड़े स्रोत हैं। ऐसे में स्वास्थ्य कर्मियों को ज़्यादा जागरूक रहने की ज़रूरत है। आम लोगों को भी इसे लेकर जागरूक रहना चाहिए। श्री बिरुआ ने कहा है कि हेपेटाइटिस से बचाव के लिए इसकी जानकारी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हेपेटाइटिस की संक्रमणता एचआईवी से अधिक है। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि अस्पताल हेपेटाइटिस संक्रमण के बड़े स्रोत हैं, इसलिए जरूरी है कि स्वास्थ्य कर्मी इसके फैलाव और बचाव के विषय में जागरूक रहे। अपर निदेशक सीमा सिंह ने कहा है कि इसे लेकर आमजनों में भी जानकारी का अभाव है। मुहर्रम पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। मुहर्रम के अवसर पर विधि व्यवस्था को लेकर Ranchi के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी एवं वरीय पुलिस अधीक्षक द्वारा संयुक्त आदेश जारी किया गया है। मुहर्रम 29 जुलाई 2023 को या चांद के दृष्टिगोचर होने के अनुसार मनाया जाएगा। बता दें, इस अवसर पर शहरी क्षेत्र व ग्रामीण क्षेत्र में 29 जुलाई को जुलूस निकाला जाएगा। इस अवसर पर भीड़ में असामाजिक तत्व सक्रिय रह सकते हैं, जो कि धार्मिक उन्माद फैलाने का काम करते हैं। इस अवसर पर शांति व्यवस्था एवं विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर संयुक्त आदेश जारी किया गया है। कड़ी सुरक्षा को लेकर मजिस्ट्रेट व पुलिस अफसरों की प्रतिनियुक्ति भी की गई है। मानसून सत्र में नियोजन नीति, स्थानीय नीति पर तकरार के आसार। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र शुक्रवार से शुरू हो गया है। सत्र के पहले दिन विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ने इस बात के संकेत दे दिए हैं कि इस बार का सत्र हंगामेदार होने वाला है। सरकार उन्नीस सौ बत्तीस आधारित स्थानीय नीति, नियोजन नीति समेत कई विधेयकों जिसे राजभवन से लौटाया जा चुका है, उसके बहाने जनता में संदेश देने की कोशिश करेगी कि उसे जनहित में काम नहीं करने दिया जा रहा है। वहीं बीजेपी हेमंत सोरेन सरकार को उसी के विषय नियोजन नीति और स्थानीय नीति पर घेरने की कोशिश करेगी। इसकी वजह से सदन में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच हंगामा होने के आसार नजर आ रहे हैं। विपक्ष हाल में झारखंड की राजधानी Ranchi में सीपीएम के युवा नेता सुभाष मुंडा की गोली मारकर हत्या, गिरिडीह जिले में एक महिला को निर्वस्त्र कर उसको रात भर पेड़ से बांधे जाने समेत अपराध और भ्रष्टाचार के मुद्दे पर सरकार को घेरने की तैयारी कर चुकी है। विश्व आदिवासी दिवस पर होगा खेलों का आयोजन। विश्व आदिवासी दिवस 9 अगस्त को है। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार इसे महोत्सव के रूप में आयोजित कर रही है। इस आयोजन को भव्य बनाने की तैयारी की जा रही है। इसी के तहत हॉकी व फुटबॉल समेत विभिन्न खेलों का भी आयोजन किया जाएगा और विजेता टीमों को पुरस्कृत भी किया जाएगा। इसमें भाग लेने के लिए नियम व शर्तें हैं। अगर आप इन शर्तों को पूरा करते हैं तो आप इसमें शामिल हो सकते हैं। इस संबंध में विशेष जानकारी के लिए जिला खेल कार्यालय के हेल्पलाइन नंबर सात नौ जीरो नौ जीरो सात दो सात आठ नौ पर संपर्क कर सकते हैं। इसमें हॉकी, फुटबॉल, एथलेटिक्स व तीरंदाजी प्रतियोगिता में विजयी टीमें पुरस्कृत की जाएंगी। खेलों का आयोजन Ranchi के मोराबादी में किया जाएगा। इन खेलों में भाग लेने के लिए कोई आयु सीमा नहीं है। किसी भी उम्र के खिलाड़ी इसमें भाग ले सकते हैं।